हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे एल informer चैनल में स्वागत है। वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर कर दे। चलिए वीडियो करें शुरू। राज्य में वंचित वर्ग के बच्चों को तालीम दिलाने में अहम भूमिका निभाने वाले tola sewak और तालीमी मरकज के शिक्षा स्वयंसेवी अब एक ही नाम से पुकारे जाएंगे। tola sewak अब शिक्षा सेवक तथा तालीमी मरकज के शिक्षा स्वयंसेवी शिक्षा सेवक तालीमी मरकज कहलाएंगे। मुख्यमंत्री नितीश कुमार के निर्देश पर शिक्षा विभाग ने सोमवार को यह बदलाव किया है। नाम बदलने के साथ ही tola sewak व शिक्षा स्वयंसेवियों के दायित्व और कार्य को भी विस्तार दिया गया है। प्रधान सचिव आर के महाजन की ओर से सोमवार को जारी अधिसूचना के मुताबिक सरकार ने शिक्षा सेवकों की कार्यावधि भी तय कर दी है। इनकी कार्यावधि सुबह आठ बजे से अपराह्न चार बजे तक होगी। विद्यालय के प्रातःकालीन होने पर उसके अनुसार इनका आठ घंटे का ड्यूटी टाइम होगा। अधिसूचना के मुताबिक सेवाकाल में मृत्यु होने पर शिक्षा सेवकों को अनुग्रह अनुदान के रूप में दिया जाने वाला चार लाख देने का अधिकार अब जिलों को दे दिया गया है। जिले आश्रित के खाते में मृत्यु के पंद्रह दिन के अंदर राशि भेज देंगे। यह दायित्व जिला कार्यक्रम पदाधिकारी साक्षरता का होगा। जिले यह भुगतान महादलित, दलित एवं अल्पसंख्यक अतिपिछड़ा वर्ग अक्षर आंचल योजना के खाते से करेंगे। अभी अनुग्रह अनुदान की स्वीकृति राज्य स्तर से दी जाती थी और इसमें काफी विलंब होता था। पंद्रह से पैंतालीस वर्ष तक की महिलाओं को करेंगे साक्षर। प्रधान सचिव ने स्पष्ट किया है कि शिक्षा सेवकों को पंद्रह से पैंतीस वर्ष तक की महिलाओं की जगह अब पंद्रह से पैंतालीस वर्ष तक की महिलाओं को साक्षर बनाने का जिम्मा निभाना होगा। इसको लेकर मार्गदर्शिका में बदलाव कर दिया गया है। शिक्षा सेवक सामाजिक कार्यकर्ता की भी भूमिका निभाएंगे। शिक्षा विभाग ने नए सिरे से शिक्षा सेवकों के कार्य एवं दायित्व तय किए हैं। पहले मोटे तौर पर वंचित व कमजोर वर्ग के बच्चों को विद्यालय से जोड़ना इनका दायित्व था। अधिसूचना के मुताबिक छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को विद्यालय से जोड़ना, उनकी उपस्थिति पचहत्तर फीसदी बनाए रखना इनका काम होगा। टोले के बच्चों को इकट्ठे आरंभिक तैयारी कराकर स्कूल ले जाएंगे। चेतना सत्र में आरंभ में दो घंटे स्कूल में रहेंगे। पंद्रह से पैंतालीस वर्ष तक की महिलाओं को दोपहर में एक घंटा पढ़ाएंगे। मां को उनके बच्चों की प्रगति की जानकारी देंगे। सरकार की विकास योजनाओं से टोले के लोगों को जोड़ेंगे, उनके लाभ बताएंगे। स्वास्थ्य, शिक्षा, कल्याण, आपदा आदि विभागों एवं लाभुकों के बीच कड़ी बनेंगे। इस वर्ग के नौजवानों को भी आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेंगे। धन्यवाद।